इन दिनों banke bihari mandir में भारी भीड़ उमड़ रही है। अगर बात की जाए शनिवार रविवार के दिन की तो मंदिर में भारी संख्या में भक्त पहुंचते हैं। हालांकि अब मंदिर प्रबंधन ने गाइडलाइन जारी कर दी है। vrindavan के ठाकुर banke bihari mandir में श्रद्धालुओं की लगातार बढ़ती हुई संख्या को देखते हुए व बिगड़ती व्यवस्थाओं को देखते हुए मंदिर प्रबंधन की ओर से गाइडलाइन जारी की गई, जिसमें भीड़ के दबाव से बचकर ही ठाकुर जी के दर्शन करने की श्रद्धालुओं से अपील की गई है। मंदिर प्रबंधन ने अपील की है कि बुजुर्ग, बच्चे, दिव्यांग और बीमार व्यक्ति भीड़ के दौरान मंदिर में बिल्कुल भी ना आए, ताकि भीड़ के दबाव में किसी भी श्रद्धालु की तबीयत ना खराब हो और व्यवस्थाएं ठीक से चलती रहें। श्रद्धालुओं से मंदिर और प्रशासन की ओर से तय व्यवस्थाओं का बड़े ही नियम से पालन किए जाने की अपील मंदिर प्रबंधन द्वारा की गई है। banke bihari के मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ में लगातार वृद्धि को देखते हुए व मौसम में हो रहे बदलाव पर नजर रखते हुए प्रबंधन द्वारा कई सारे फैसले लिए गए हैं। श्रद्धालुओं की हालत भीड़ के दबाव में खराब होने लगती है। सिर पर तेज धूप पड़ती है और तपती धरती पर नंगे पांव ही मंदिर पहुंचने में श्रद्धालुओं को दिक्कतों का काफी ज्यादा सामना करना पड़ता है। बैरियर पर रुकने के दौरान श्रद्धालुओं की मुश्किलें और भी अधिक बढ़ जाती हैं। मंदिर प्रबंधन ने जारी गाइडलाइन में एकल मार्गों के इस्तेमाल करने के लिए श्रद्धालुओं से कहा गया है। पब्लिक एड्रेस सिस्टम का भी सहारा लेने की भक्तों से लगातार अपील की गई है। श्रद्धालु प्रवेश मार्ग से होकर मंदिर में दर्शन करते हैं, बाहर भी निकलते रहें, जिससे पीछे से आते हुए श्रद्धालु को भी दर्शन के लिए टाइम मिले, साथ ही समय पर उन्हें एंट्री दी जा सके। अपने सामान, जूते, चप्पल एंट्री पॉइंट पर बनाए गए क्लॉक रूम में ही श्रद्धालु उतार कर आएं। मंदिर के पास जूते रखने की किसी तरह की व्यवस्था नहीं बनाई गई है। तो फिर इसके बाद सवाल ये उठता है कि जूते चप्पल फिर उतारे कहाँ? अब बताना चाहेंगे कि नाम पता लिखकर बच्चों की जेब में जरूर रख दें, जिससे साथ छूटने पर उन्हें खोज कर मिलवाया जा सके। मंदिर कार्यालय में संदिग्ध व्यक्ति की सूचना दें, खोया पाया केंद्र का इस्तेमाल कर सकते हैं। मंदिर परिसर में दर्शन पाकर बाहर निकलते रहें। प्रांगण में खड़े रहकर भीड़ ना बढ़ाएं और अधिक श्रद्धालुओं को दर्शन लेने दें। श्रद्धालुओं को मंदिर प्रबंधन ने मंदिर के एंट्री पॉइंट हरि निकुंज विद्यापीठ के साथ ही सन्हे बिहारी मंदिर, जुगल घाट या क्लॉक रूम को बनाया गया है, जहां पर अपने जूते चप्पल श्रद्धालु उतारकर मंदिर में जाएं। मंदिर के पास जूता उतारने के लिए किसी भी तरीके की कोई व्यवस्था नहीं है। मंदिर के बाहर जूते चप्पल अगर उतारा गया तो श्रद्धालु उन्हें लेने लौटते हैं, जिससे भीड़ का और भी ज़्यादा दबाव बढ़ता है। तो ऐसा कुछ ना करें। मंदिर प्रबंधन द्वारा काफ़ी सारे रूल्स बनाए जा रहे हैं, नई गाइडलाइन जारी की जा रही है ताकि श्रद्धालु को अच्छे दर्शन प्राप्त हो सकें और उन्हें किसी कष्ट का सामना ना करना पड़े। ऐसी तमाम जानकारियों के लिए moksh चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपसे कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी ना छूट पाए।